नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हिमाचल समाचार इस बुलेटीन के मादिम से हम हिमाचल परदेश के उन सभी खबरों को कवर करते हैं जो आपकी अवेरनस के लिए हैं जरूरी तो चली शुरू करते हैं मुख्य मंत्री जेराम ठाकुर ने कहा कि करोना मामारी को देखते वे प्रदान मंत्री गरीब कल्यान योजना को राजी में प्रभावी धंग से लागू किया जा रहा है उन्होंने कहा कि केंडर ने कोविड-19 में लगे स्वास्ते करमचारियों को 50 लाग रुपे का भी मखवर दिया है जबकि राजे सरकार ने इसी करोना वाइरस की लड़ाई में सीधे तोर पर जुड़े जुटे अन्य विवागों के करमचारियों को 50 लाग रुपे अनुग्रह राशी देने का निर्ने लिया है जैराम ठाकुर ने कहा कि केनर सरकार ने प्रदेश के 8,68,000 से अधिक चिनित किसानों के बेंक खातों में किसान सम्मान निधी योजना के तहत 2,000 रुपे जमा करने का निर्ने लिया है मुख्य मंत्री ने कहा कि इसी इवत्रह प्रदान मंत्री जंधन योजना के तहत अगले तीन महिनों के लिए महिला खातादारकों के खाते में अनुग्रह राशी के रुपे 500 रुपे जमा किये जा रहे है जैराम्ठाकुन ने कहा कि हिमाचल प्रदेश बहवन और राण्यस निर्मान कामगार कल्यान बोर्ड के तैप पंजिकरेट श्रमिकों को राजी सरकार द्वारा मार्च और अप्रेल में 2,000 रुपे दिये जा रहे हैं उनने कहा कि सरकार ने 5,69,000 से अधिक लाबाट्यों को समाजिक सुरक्षा पेंशन प्रदान की है मुक्यमंत्री जैराम्ठाकुन ने कहा कि प्रदेश सरकार सुष्टा करमचारियों की सुरक्षा और कल्यान के लिए सुथ प्रतिबत है वियाज शिमलाश्तित अपने सरकारी निवास अस्तान ओक ओवर में उनसे मिलने आये नगर निगम के सफाई करमचारियों को संबोधित कर रहे थे मुक्य मंत्री ने कहा कि करोना वाइरस के द्रिश्टिगत डाक्टर नर्सेंप, पुलिस करमचारी, आशाव आंगरवडी, कारिकर्ता, सफाई करमचारी, अपनी मैतोपुन, भूमिकानी बारे है जिससे इस वाइरस के खिलाब प्रभावी तरीके से लड़ने में मदद मिल रही है शिक्षा मंत्री सुरेच बार्दवा, शेहर इविकास मंत्री सर्विन चौधरी और नगर निगम महापोर, सत्या कॉंडल भी इस दोरान मौजूद रहे मुख्य मंत्री ने प्रदेश को 2095 सर्जिकल मास्क प्रदान करने के लिए राष्टपती रामनात कोविन का आभार जिताया है राष्टपती को लिखे एक पत्र में मुख्य मंत्री ने कहा कि इससे स्वास्ते करमचारियों कोरोना महामारी से निपटने में सुरक्चित रह सकेंगे इस विज मुख्य मंत्री जेराम ठाकु ने लोकसभा अध्यक्ष वर राजिस्तान से सांसत ओम बिरला से कोटा वो राजे के अन्य भागों से फसे हमाचल के विद्यार्थियों के मामले में हस्त छेप करने का आगरे कि लोकसभा अध्यक्ष को लिखे एक पत्र में मुख्य मुख्य मंत्री ने कहा है कि कोरोना महामारी के द्रिश्टिकत लगाए कि लॉक्टाउन के करण प्रदेश के हचारों लोग देश के भी निश्व में भसे हैं मुख्यमंद्री ने कहा कि प्रदेश के से सैकोड विद्यार्थी कोटा से कोचिंग कोर्स कर रहे हैं और उनके अविवावक बच्चों को वापिस लाने का अनुरोध कर रहे हैं जैराम ठाकों ने लोगसवाद एक्षिक से विद्यार्थियों की उचित देखवाल सुनिशित करने का भी आगरे किया प्रदेश में आज कुल 460 लोगों के सैंपल करोना जांज के लिए बेजी गए जिन में से 111 सेंपलों की रिपोर्ट नेगेटिव आई है जबकि 349 की रिपोर्ट आना अब बाकी है अतरिक्त मुखे सचीव स्वास्ते आरडी दिमान ने एक प्रैस विध्यप्ति के माध्यम से ये जानकरी दी है उन्होंने बताये कि प्रदेश में अभी तक 3341 लोगों की जाज की जा चुकी है जिसमें से 49 व्यक्तियों के संकर्मन की पुष्टी हुई है आडी दिमान ने बताये कि राजी में अब तक 8298 लोगों को सुरक्षाद्रिष्टी से निग्रानी में रखा गया था जिन मैसे 5380 लोग 28 दिनों के निग्रानी अवदी को पूरी कर चुके है कुरोना महवारी को देखते वे किसानों को अपना उत्पाद असानी से मंडियों तक पहुचाने के लिए केंदर सरकार ने किसान रत नामक एक मोबाईल एप विक्सित किया है कृशी मंत्री रामलाल मरकंडे ने किसानों से इस एप को डाउनलोड करने की अपिल किया है उन्होंने कहा कि ये एप्लिकेशन परदेश में कृशी वागानी उत्पादों को राज्ये के भीतर और बाहर की मंडियों में भेजने में मददकार साबित होगा मारकंडे ने कहा कि इस एप को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड किया जा सकता है उन्होंने कहा कि इस एप सेवा के माधियम से 5 लाख ट्रकों और 20,000 ट्रेक्टरों की जानकारी उपलब्ध होगी जिसे किसानों वो व्यापारियों को अपने उत्पाद ले जाने में सुविदा होगी